नमस्कार, स्वागत है आप सबका। यह है बीबीसी दुनिया और मैं हूं neha bhatnagar. इटली के तटरक्षकों ने libya के पास 6,500 प्रवासियों को समुद्र से बचाया। यूरोप आने की कोशिश करने वाले प्रवासियों का बड़ा रास्ता बनता जा रहा है libya. यूरोपीय कमीशन का एपल को 15 अरब डॉलर का टैक्स चुकाने का आदेश। अरबों के मुनाफे पर आयरलैंड के नाम मात्र का टैक्स चुका रही थी एपल। फिलिपींस में drugs विरोधी अभियान में बड़ी संख्या में उतारे जा रहे हैं लोग मौत के घाट। राष्ट्रपति ने चुनाव में किया था drugs कारोबार पर रोक लगाने का वादा। ब्रिटेन में सांसदों की कॉस्मेटिक्स में इस्तेमाल किए जाने वाले प्लास्टिक पर रोक लगाने की मांग। समुद्री जीवों के लिए नुकसानदेह हैं माइक्रोबीड्स। और अफ्रीकी देश मॉरिटानिया में रेत के भीतर सोना खोजने में जुटे हैं हजारों लोग। स्वागत है आपका बीबीसी दुनिया में। भूमध्य सागर में libya के तट के पास करीब 6,500 प्रवासियों को बचाया गया है। इसे अब तक का सबसे बड़ा रेस्क्यू ऑपरेशन बताया जा रहा है। ये लोग स्मगलरों की मदद से नावों में सवार होकर इटली के लिए रवाना हुए थे। अफ्रीकी देशों से यूरोप आने का भूमध्य सागर का खतरनाक रास्ता अपनाने वाले बड़ी संख्या में अपनी जान गंवा देते हैं।
भूमध्य सागर में कई घंटे जद्दोजहद के बाद जैसे ही प्रवासियों को राहत टीमों की नावें दिखाई दी, उन्होंने उनकी तरफ तैरना शुरू कर दिया। सैकड़ों जिंदगियां निगल चुके पानी में ऐसा होते ही वो राहत की सांस लेते हैं। पिछले 2 दिनों में libya के तट पर अंजाम दिए जा रहे दर्जनों रेस्क्यू ऑपरेशंस में से एक का मंजर, कम से कम 6,500 लोगों को बचाया गया है।
They are drive to Sicily usually, where they are the hotspot from Frontex, and after that the process is different depending of
उन्हें बचाए जाने के बाद उन्हें military जहाज से इटली ले जाया जाता है। वहां उनकी परिस्थिति, नागरिकता और अन्य आधारों पर तय किया जाता है कि उन्हें शरण मिल सकती है या नहीं।
the conditions of each one, depending of the nationality.
माना जा रहा है ज्यादातर प्रवासियों से भरी नावें पश्चिमी libya के सबराता शहर से इतालवी द्वीप लैम्पेडूसा पहुंचने के लिए निकली, लेकिन स्मगलर ना तो दिशा समझने के लिए नेविगेशन सिस्टम मुहैया कराते हैं, न अन्य सुरक्षा इंतजाम। ज्यादातर को बोट संभालने का अनुभव भी नहीं होता। इस साल अब तक इटली में 1,05,000 प्रवासी पहुंचे। जनवरी से अब तक 3,000 से ज्यादा प्रवासी समुद्र में जान गंवा चुके हैं, यानी पिछले साल के मुकाबले 50% ज्यादा।
और अब डिजिटल दुनिया की हलचल। किर्गिस्तान की राजधानी बिश्केक में चीनी दूतावास पर आत्मघाती हमला हुआ। हमलावर की गाड़ी दूतावास के गेट से भिड़ गई और धमाका हुआ। इसमें हमलावर मारा गया और 3 लोग घायल हो गए। अभी हमले की जिम्मेदारी किसी ने नहीं ली है। चीन ने इस हमले की कड़ी निंदा की है। सोमालिया की राजधानी मोगादिशु में राष्ट्रपति भवन के पास एक ट्रक बम धमाका हुआ। हमले में कम से कम 10 लोगों के मारे जाने की खबर है। घायलों में कुछ राजनेता भी हैं। इस्लामी चरमपंथी गुट अल शबाब ने इस हमले की जिम्मेदारी ली है।
बंद की गई वेबसाइट मेगा अपलोड के संस्थापक Kim Dotcom अपने प्रत्यर्पण के खिलाफ अपील का यूट्यूब पर लाइव प्रसारण कर सकते हैं। न्यूजीलैंड के एक जज ने यह निर्णय दिया है। अमेरिका ने कॉपीराइट उल्लंघन और पैसों की हेराफेरी के मामले में उनकी पेशी की मांग की है और उसने सुनवाई की स्ट्रीमिंग का विरोध किया था। यूरोपीय कमीशन ने टेक्नोलॉजी कंपनी एपल को करीब 15 अरब डॉलर टैक्स लौटाने का आदेश दिया है। उसने आयरलैंड में एपल के टैक्स खाते की जांच में पाया कि 1 अरब डॉलर के मुनाफे पर वो सिर्फ $500 टैक्स दे रहा था। एपल ने कहा कि यूरोपीय कमीशन आयरलैंड के टैक्स कानूनों की अनदेखी कर रहा है। और जानकारी के साथ हैं बीबीसी बिजनेस संवाददाता एरन हेसलहर्स्ट।
The rule is that no one country in the EU, no one country can offer a preferable tax rate to one particular company and not other companies.
ईयू का कानून ये है कि कोई भी एक सदस्य किसी एक company को come tax दर देकर पक्षपात नहीं कर सकता।
As we know, the Irish corporation tax is 12.5%.
Ireland का corporate tax यूं भी बस 12.5% है, जो ईयू के सबसे कम दरों में से एक है।
It's the lowest in the EU, as it is.
लेकिन Apple को ऐसी डील दी गई जिससे वो 2% या फिर उससे भी कम दर पर tax भर रहा था।
Apple, as we just saw, got a deal of 2%, and in some cases even lower than that. I mean, in terms of profits, just to let you know, when Apple was using these particular tax rates in Ireland, it was for every 1 million euros profit, it was paying only 500 euros in tax.
America इससे काफी नाराज है। उसका कहना है कि ईयू अपने दायरे से बाहर जाकर काम कर रहा है। इससे पहले भी Google, Amazon, Starbucks, McDonald's जैसी अमेरिकी कंपनियों को ही टैक्स मामले में घसीटा गया। यूरोप में come tax वसूलने वाले देशों में काम कर रही इन कंपनियों ने काफ़ी पैसा बनाया है।
Irish finance minister, as soon as the European Commissioner made this ruling, the Irish finance minister said, okay, you're telling us to collect the money.
जैसे ही ये पैसा America में जाएगा वहां वो भारी tax वसूलेंगे। पर अगर वो यूरोप में ही ज़्यादा टैक्स वसूलेंगे तो अमेरिका की झोली में पैसा कम आएगा।
We'll collect the money from Apple, but we're going to put it in an escrow account until we've got this all done and dusted and settled.
लेकिन ये मामला अभी लंबा खींचेगा।
So they'll collect the money, they ain't going to use it, they're just going to set it aside in an account and then continue working on this case.
Ireland और एपल दोनों appeal करेंगे और ये मामला सिर्फ पैसे का नहीं है, ये बात प्रतियोगिता की है।
फिलिपींस में रोड्रिगो डुटर्टे के राष्ट्रपति के बनने के बाद करीब 2000 लोगों को ड्रग से जुड़े अपराधों के लिए मौत के घाट उतार दिया गया है। उन्होंने चुनावों से पहले drugs कारोबारियों के साथ सख्ती का वादा किया था। इस बदलाव से कुछ खुश हैं तो कुछ इसे सही नहीं मानते।
फिलिपींस की जेलों में इन दिनों drugs के लती और डीलर भरे हैं। यहाँ drugs की बड़ी समस्या है। मनीला की झुग्गियों में आए दिन लोग मारे जाते हैं। मई में चुने गए राष्ट्रपति रोड्रिगो डुटर्टे ने पहले ही कह दिया था कि वे ड्रग डीलरों को जिंदा नहीं छोड़ेंगे और उन्होंने ऐसा कर भी दिखाया।
Would 100 lives idiot.
अगर मैं इनकी वजह से तकलीफ उठा रहा हूं तो ऐसी 100 जानों की भी मेरे लिए कोई अहमियत नहीं।
उनकी इस तरह की बातों के लिए उन्हें पसंद भी किया जाता है।
So yun sa akin, para sa akin.
ये आदमी जो खुद ड्रग का लती रह चुका है, मानता है कि राष्ट्रपति ने जो किया अच्छा किया, लेकिन अपनी पहचान जाहिर नहीं करने वाले इस ड्रग डीलर की सोच अलग है।
Malaki ng kasalanan ko kung bakit may mga tao na.
नशे की लत की वजह से मैंने बहुत लोगों का नुकसान किया है, लेकिन मैं कहना चाहता हूं कि ड्रग का इस्तेमाल करने वाला हर शख्स अपराधी नहीं होता।
करीब 7 लाख नशे के लती लोगों ने जान जाने के डर से आत्मसमर्पण कर दिया है। अब इतनी बड़ी संख्या में इन लोगों को जेल में रख पाना भी पुलिस के लिए चुनौती है।
और बीबीसी शॉर्ट्स में आज देखिए ड्राइवरलेस कारों की रेस, क्रेन में फंसे लोग और पेरू में बैल हुए बेकाबू।
21वीं सदी के इस हाईटेक माहौल में हर तरफ ड्राइवरलेस कारों का शोर है और इसी रेस में देवबॉट नाम की एक ड्राइवरलेस रेस कार को ब्रिटेन के डोनिंगटन पार्क सर्किट में ट्रायल के लिए उतारा गया। इस कार को बनाने वाली कंपनी काइनेटिक ऐसी गाड़ियों की एक प्रतियोगिता करवाना चाहती है। अमेरिका के रोड आइलैंड में एक पुल पर फंसे दो लोगों को क्रेन से बाहर निकाला गया। दोनों पुल के नीचे का निरीक्षण कर रहे थे कि अचानक क्रेन का एक हिस्सा नीचे खिसक गया। दोनों को कोई चोट नहीं आई। पेरू में चल रहा एक धार्मिक उत्सव अचानक हादसे में तब्दील हो गया जब वहां बैलों ने लोगों की भीड़ के बीचों बीच भगदड़ मचा दी। इस त्योहार में बैलों को खुला छोड़ दिया जाता है और सड़क पर खड़े लोग बैलों की रस्सियों को पकड़कर उन पर काबू पाने की कोशिश करते हैं।
ब्रिटेन में सांसदों ने कॉस्मेटिक्स में पाए जाने वाले प्लास्टिक माइक्रोबीड्स पर रोक लगाने की मांग की है। उनका कहना है कि इससे समुद्री जीवों को नुकसान पहुंच रहा है। इनसे समुद्र में प्लास्टिक कचरा बढ़ रहा है। अमेरिका जैसे कुछ देशों ने इन पर पहले ही रोक लगाई हुई है।
सुनने में शायद थोड़ा अटपटा लगेगा, लेकिन हमारे शैम्पू, शावर जेल और टूथपेस्ट से समुद्र में बसे वन्य जीवों को नुकसान पहुंच रहा है। हम बाथरूम में कई ऐसी चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं जिन्हें खुरदरा बनाने के लिए छोटी प्लास्टिक बीड्स का इस्तेमाल किया जाता है। ये बीड्स नाली से छोटे जीवों के पेट तक पहुंचते हैं, जिससे वो फिर ठीक से खा नहीं पाते। यही वजह है कि सांसद इस पर रोक लगाने की मांग कर रहे हैं।
We want the government to institute a national ban to deal with the national problem that we have here in the UK.
हम चाहते हैं कि ब्रितानी सरकार ऐसी राष्ट्रीय समस्या से निपटने के लिए एक राष्ट्रीय प्रतिबंध की व्यवस्था करे।
We'd also like to see the government working with other European countries and the cosmetics industry to get that ban.
हम ये भी चाहते हैं कि सरकार अन्य यूरोपीय देशों के साथ मिलकर पूरे यूरोपीय संघ में इस पर रोक लगा दे।
लेकिन सिर्फ माइक्रोबीड्स ही नहीं, ऊन की जैकेट्स भी प्लास्टिक की बोतल से बनती हैं जो धोने पर रेशा छोड़ते हैं और फिर वो समुद्री जीवों के अंदर चला जाता है। कार के टायर में भी माइक्रोप्लास्टिक पाए जाते हैं। वन्य जीवन को नुकसान पहुंचाने वाली जड़ें तो बहुत हैं, लेकिन सांसदों का मानना है कि माइक्रोबीड्स पर रोक एक अच्छी शुरुआत होगी।
अफ्रीकी देश मॉरिटानिया में हर रोज हजारों लोग 40 डिग्री के ऊपर तापमान में रेगिस्तान में घंटों खुदाई कर सोना ढूंढते हैं। कुछ लोगों की किस्मत इससे पलट गई, कुछ को किस्मत पलटने का इंतजार है। सरकार की तरफ से ढील की वजह से लोगों को ऐसा करने के लिए बढ़ावा मिल रहा है।
मॉरिटानिया के रेगिस्तान के बीच कड़ी धूप में हजारों स्थानीय लोग अपने ख्वाब पूरा करने की कोशिश कर रहे हैं। इस रेत में किसी को थोड़ा तो किसी को इतना सोना मिला कि उसने अपने लिए घर खरीद लिया।
1 ग्राम।
1 gram. How about yourself?
और आपको कितना मिला?
6 grams.
6 ग्राम। सोना मिलने की उम्मीद में वे तपती धूप में पानी के बिना उम्मीद खोए बगैर कई दिनों तक खुदाई करते रहते हैं।
अहमद ने तो अपना सब कुछ दांव पर लगा दिया है।
ثقة باني بدي نشتغل ببلدي ونكمل الغربة.
मैं विदेश से अपनी नौकरी छोड़ अपने बीवी बच्चों को भी वापस अपने देश ले आया।
جبت معي كل العيال بتاعي، أبنائي، زوجتي، كلهم.
मुझे सोने की तलाश है ताकि अपनी ज़िंदगी सुधार सकूं।
मॉरिटानिया की 1/4 से ज़्यादा आबादी गरीबी रेखा के नीचे जीवन बिता रही है। सरकार का कहना है कि सोने की तलाश की इजाज़त मिलने से इन लोगों को अपनी ज़िंदगी सुधारने का मौका मिल रहा है। अहमद को 27 दिन में सिर्फ 6 ग्राम सोना मिला है, लेकिन उसे उम्मीद है कि किसी न किसी दिन उसकी किस्मत पलटेगी।
दुनिया और भारत के पड़ोसी देशों की एक्सक्लूसिव और खास खबरों के साथ हम कल फिर इसी वक्त यानी 9:20 पर हाजिर होंगे। तब तक के लिए बीबीसी दुनिया की पूरी की पूरी टीम को दीजिए इजाजत। नमस्कार।